अगर आप कोई ऑनलाइन ऐसा प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं जिस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप घर बैठे ऑनलाइन पैसा कमा सकें, तो आज मैं आपको आपके लिए एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म लेकर आया हूं। इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप घर बैठे जितना चाहे उतना पैसा अर्न कर सकते हैं, पार्ट टाइम काम कर सकते हैं या फुल टाइम भी आप इसके ऊपर वर्क कर सकते हैं। हाउस वाइफ्स, जो भी रिटायर्ड पर्सन है, वो भी इस ऐप के ऊपर काम करके काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, ये एक Reseller ऐप है। इस ऐप के थ्रू आप घर बैठे रीसेलिंग करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं। रीसेलिंग किस तरह से करनी है आपने, वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये shop101 रीसेलिंग किस तरह से काम करती है। सबसे पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपने क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, उसके ऊपर डायरेक्टली आप क्लिक करिए, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं तो जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट वहां पर आपको मिलते हैं, shop101 पे मौजूद होते हैं, उन प्रोडक्ट को आपने अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना है। जो भी कस्टमर्स हैं, जो भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, उनके पास शेयर करना है। और जब आप प्रोडक्ट को शेयर करते हैं तो उनकी इमेजेस उनके पास पहुंच जाती है और उनका डिस्क्रिप्शन भी उनके पास पहुंच जाता है, जिससे अगर उन्हें प्रोडक्ट पसंद आता है तो वो आपसे दोबारा कांटेक्ट करेंगे और वो कहेंगे कि ये वाला प्रोडक्ट मुझे चाहिए। तो आपने क्या करना है, अपने माई शेयर्ड कैटलॉग ऑप्शन में जाना है और उस ऑप्शन में जाके आपने उस प्रोडक्ट को दोबारा से ऐड टू कार्ट करना है, यानी कि ऑर्डर प्लेस करना है और उनका एड्रेस लेकर उनके घर पे उस ऑर्डर को प्लेस कर देना है। वो ऑर्डर जो है वो shop101 के डिलीवरी एजेंट लेकर जाते हैं और वहां तक पहुंचाते हैं और उनसे पेमेंट लेते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हम किस तरह से कमा सकते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि जो भी पेमेंट है, जैसे मान लीजिए कि shop101 के ऊपर दो सौ रुपए की पेमेंट किसी भी टी शर्ट की दी हुई है, जो भी आपने ऑर्डर किया है प्रोडक्ट, उसमें 200-300 रुपए का जो भी प्रोडक्ट है, मान लो कि दो सौ रुपए का प्रोडक्ट है और उसके ऊपर आपने फिफ्टी रुपीज का मार्जिन सेट किया है, तो पचास रुपए जो आपने मार्जिन सेट किया है वो आपके बैंक अकाउंट में आता है। यहाँ पर बैंक अकाउंट डिटेल्स का ऑप्शन होता है shop101 app के ऊपर आपको माई बैंक डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, जहां पर आपको अपना नाम डालना है, अपनी बैंक डिटेल्स डालनी है और यहाँ पर सेव कर देना है। जैसे ही आपकी जो भी बैंक डिटेल्स सेव हो जाएंगी, वैसे ही आपके अकाउंट में एक रुपये ट्रांसफर किया जाएगा वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद जो भी पेमेंट आपकी बनती है वो आपके अकाउंट में हर ट्यूसडे आपको भेज दी जाएगी। ये बहुत ही आसान प्रोसेस है, इसके थ्रू आप जितना चाहे उतना पैसा अर्न कर सकते हैं। इस ऐप की कोई लिमिट नहीं है कि यहाँ पर आप दस हज़ार कमा सकते हैं, पचास हज़ार कमा सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है।
इसके साथ इसका बेस्ट फीचर एक और है जो है कि बोनस, यानी कि अगर आप दो हज़ार रुपए की सेल करवाते हैं तो आपको 8% बोनस मिलता है। अगर आप पचास हज़ार की सेल करवाते हैं एक वीक के अंदर तो आपको 32% का बोनस मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। आप इस तरह से बोनस भी कमा सकते हैं, रीसेलिंग करके भी पैसा कमा सकते हैं, तो डबल डबल इनकम आप इस तरह से इस ऐप के थ्रू कर सकते हैं। साथ में मैं आपको बता देता हूं कि एक और मेन चीज, मेन फीचर आपको Shop101 देता है, वो है कि आप अपना ऑनलाइन स्टोर बना सकते हैं, यानी कि अपना ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर सकते हैं जिसमें आप प्रोडक्ट्स को ऐड करिए और उसकी लिंक आप अपने फ्रेंड्स को, अपने जो भी फ्रेंड्स हैं या रिलेटिव्स हैं उनको आप शेयर करेंगे। तो अगर उनमें से कोई भी प्रोडक्ट वो बाय करते हैं तो आपको डायरेक्टली बेनिफिट होता है। अपना मार्जिन सेट करके आप मान लीजिए कि जब हम ऑर्डर प्लेस करते हैं तो वहां पर अपना मार्जिन सेट करते हैं, पर जब हम शॉप अपना खुद का ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर लेते हैं तो उसके ऊपर ऑटोमेटिकली मार्जिन ऐड करके हम प्रोडक्ट्स को ऐड करेंगे, तो वहां पर हमें मार्जिन ऐड करने की जरूरत नहीं होगी। जैसे कि मान लो ढाई सौ रुपए का प्रोडक्ट है, हमने अपने शॉप पर जो भी हमारी ऑनलाइन स्टोर है हम क्रिएट करेंगे Shop101 पे, उसके हम तीन सौ रुपए डाल देते हैं, तो तीन सौ रुपए जो हमने डाले हैं वो हम वहां पर हमारा रेट दिखेगा। इस तरह से हम बहुत आसानी से Shop101 के थ्रू पैसे कमा सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राघव त्रिपाठी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल जिसका नाम है Hindi Se Help. आइए शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप Shop101 किस तरह से काम करता है, किस तरह से हम प्रोडक्ट का ऑर्डर करेंगे, किस तरह से बैंक डिटेल्स डालेंगे, सारी की सारी जानकारी आपको बताते हैं। आइए शुरुआत करते हैं।
Shop 101 के साथ रीसेलिंग करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको Shop101 पे सेटअप करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दिया हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह का लिंक आपको मिलेगा। ये देखिए, Shop101 की तरफ से मुझे मैसेज में आया है ये कोड। ये आपका जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर आपने क्लिक करना है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का ब्राउज़र आपके जो फ़ोन का ब्राउज़र है उसमें इस तरह का खुल जाता है। तो आपने क्या करना है, ओपन इन प्ले स्टोर नीचे आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये रीडायरेक्ट हो जाता है प्ले स्टोर में, यानी कि आपके फ़ोन का जो प्ले स्टोर है उसके अंदर ऑटोमेटिक ये पहुंच जाएगा। और यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ रहा है Shop101 इंस्टॉल का ऑप्शन। आपने इस ऐप को यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है और नौ एम बी और थर्टी नाइन तीन सौ नब्बे के बी पी एस की ये ऐप है। तो इस ऐप को आपने इंस्टॉल कर लेना है। जब ये इंस्टॉल हो जाएगी तो मैं आगे के स्टेप्स आपको बताऊंगा।
अब ये ऐप इंस्टॉल हो चुकी है और इंस्टॉल होने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ रहा है इंस्टॉल का और ओपन का। आपने ओपन के ऊपर क्लिक करना है। जब आप ओपन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऑप्शन आता है स्टार्ट अर्निंग। नीचे आप देख सकते हैं स्टार्ट अर्निंग पर आपने क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आता है वेलकम सेलर, यानी कि अब आप सेलर बनने के लिए रेडी हैं। आपने अपना नंबर डालना है यहाँ पर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है जो आपके पास है वही डालिए, क्योंकि इस नंबर पर आता है ओटीपी यानी वन टाइम पासवर्ड जो चार या छः अक्षरों का होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपने जैसे मैंने अपना नंबर इंसर्ट किया, यहाँ पर नंबर डाल दिया। अब नंबर डालने के बाद ये जो नीचे साइन आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पर जो कोड आया था वो ये देखिए, मेरा जो कोड है वो ऑटोमेटिक, क्योंकि इसी फ़ोन में मेरा जो नंबर है वो इसी फ़ोन का था, ऑटोमेटिक इसने डिटेक्ट कर लिया और ये सेटअप हो गया। इसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ रहा है सिलेक्ट योर स्टेट. आपका जो भी स्टेट है यहाँ पर आप सिलेक्ट कीजिए। मैं आपको अपना सिलेक्ट करता हूँ जो स्टेट है, जैसे हरियाणा है तो मैंने हरियाणा सेलेक्ट कर लिया। और नीचे ऑप्शन आ रहा है I agree product products I sell on shop 101 will not be fake, counterfeit and infringe any copyrights trademarks. इसका मतलब ये है कि आप एग्री करते हैं कि जो प्रोडक्ट आप shop 101 पे सेल कर रहे हैं वो गलत नहीं है, फेक नहीं है, क्योंकि ये जो ऐप है बिल्कुल रियल ऐप है। इसके थ्रू आप आसानी से अर्न कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर कोई भी कॉपीराइट और ट्रेडमार्क्स की कोई वो नहीं है कि हाँ shop101 कोई ऐसा फेक चीज़ ऑफ़र करता हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप I agree पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपने अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, यानी कि अपना प्रदेश जो भी है जहाँ आप रहते हैं, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, गोवा, जहाँ भी आप दिल्ली में रहते हैं, चंडीगढ़ में रहते हैं, कहीं भी आप रहते हैं वो आपने सिलेक्ट करना है और इस नीचे वाले साइन पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आएगा सिलेक्ट प्रोडक्ट्स का ऑप्शन, यानी कि सेल shop 101 प्रोडक्ट्स और यहाँ पर सेल योर ओन प्रोडक्ट्स। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस दिए जाते हैं कि आप अपने प्रोडक्ट्स को भी यहाँ पर सेल कर सकते हैं। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी देता है shop 101 कि अगर आप अपने खुद के प्रोडक्ट्स हैं आपके पास तो उनको भी आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं। साथ में अगर आप सेल shop 101 के प्रोडक्ट्स को सेल करना चाहते हैं, यानी कि रीसेल करना चाहते हैं, जो भी प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आपको shop 101 पे मौजूद मिलेंगी उनको भी आप सेल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। ऊपर जो आपका सेल shop 101 प्रोडक्ट्स, बिल्कुल ध्यान रखिए आपने नीचे वाले पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ओपन गैलरी का ऑप्शन है, जहाँ से आप अपने प्रोडक्ट की इमेजेस यहाँ पर शेयर कर सकते हैं और उन्हें shop 101 के ऊपर सेल कर सकते हैं।
अब ऊपर वाला जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करेंगे अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है, आप अपने प्रोडक्ट्स को नहीं सेल करना चाहते या फिर आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है, तो आपने ऊपर वाले ऑप्शन गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। जब आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते हैं तो डायरेक्टली आपकी जो ऐप है वो स्टार्ट हो जाती है। उसमें जो भी ऑप्शंस होते हैं, यहाँ how to earn money with shop 101, ये वीडियो shop101 की है, यहाँ बताया गया है कि किस तरह से आप रीसेलिंग कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपने कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो देख भी सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये सेटअप है आपका shop101 का सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर आपको पूरी कलेक्शन दिख जाएगी, सू, सूट दिख जाएंगे, वॉचेज़, आपको ज्वेलरी आइटम्स, इलेक्ट्रॉनिक्स का आइटम्स, ये जो आपको आइटम्स दिखते हैं, ये बहुत बड़ी कलेक्शन shop101 पर मौजूद है। ये सारी कलेक्शन आप किस तरह से, यहाँ पर ऊपर फिल्टर्स भी दिए हुए हैं कि ऑल वुमेंस का सिलेक्ट कर सकते हैं, तो वुमेंस का आना शुरू हो जाएगा। मैंने क्लिक किया वुमेन पे तो यहाँ पर जितने भी आइटम्स आपको दिखेंगे वो सारे वुमेंस के होंगे। एक और मेन चीज़ मैं आपको बता देता हूँ shop101 की, कि जो यहाँ पर आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स पर फ्री शिपिंग और सीओडी भी आपको फ्री मिलती है। बहुत ही अच्छा है ये कि आपको यहाँ पर अर्निंग का काफ़ी अच्छा फ़ायदा है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी आइटम्स हैं उनके ऊपर आपको फ्री शिपिंग है, यानी कि 290 का प्रोडक्ट है यहाँ पर। अब यहाँ पर मैं आप इस पर क्लिक करता हूँ प्रोडक्ट पर, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर सीओडी फ्री है और शिपिंग भी फ्री है, यानी कि ये प्रोडक्ट आपका shop101 पहुँचाएगा और आपसे कोई कॉस्ट भी नहीं लेगा। ये बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर आपने अर्न फोर्टी थ्री रुपीज़, जब आप इसको ऑर्डर नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो अमाउंट आएगी वो 290 की होगी, यानी कस्टमर से 290 रुपये लिए जाएंगे और उसमें भी आप forty three, forty three rupees earn कर लेंगे। यहाँ पर अर्न का ऑप्शन है। अब आप सोच रहे हो कि मैं फोर्टी थ्री, थ्री रुपीज़ अर्न करूँगा इस प्रोडक्ट को, तो आप इसमें ज़्यादा भी अर्न कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है अर्न के ऊपर, और यहाँ पे जितना मार्जिन आप सेट करना चाहते हैं, मान लीजिए कि ये टू नाइन्टी रुपीज़ की चीज़ थी, मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया सिक्सटी रुपीज़, मुझे सिक्सटी रुपीज़ चाहिए, update and add to store. अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो अमाउंट है वो मेरी कहाँ पर ऐड हुई है, हमारे स्टोर में, जो कि आ, हमारा shop101 का स्टोर है, वहाँ पर ऐड हुई है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, जब हम इसको ऑर्डर करेंगे, इस आइटम को ऑर्डर करेंगे, सामने हमें जो दिख रही है इसको हम ऑर्डर करेंगे तो ऑर्डर नाउ पर हमें क्लिक करना होगा, और ऑर्डर नाउ पर क्लिक करने के बाद ये आप देख सकते हैं प्रोडक्ट ऐड टू कार्ट, यानी कि ये सक्सेसफुली आपके कार्ट में ऐड हो गया है। अब यहाँ पर अप्लाई कूपन, आप इसके कूपन भी, डिस्काउंट कूपन्स भी आपके मिलते रहते हैं आपको shop101 के, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर आपको जो टोटल अमाउंट पड़ रही है वो तीन सौ तैंतीस रुपये की पड़ रही है, जो कि फोर्टी थ्री रुपीज़ आप इसमें मार्जिन ले रहे हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर फोर्टी थ्री रुपीज़ है, आप इस मार्जिन को यहाँ से एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर जो अमाउंट आप डालना चाहें वो डाल सकते हैं। जैसे सिक्सटी रुपीज़ मैं यहाँ पर डालता हूँ, अपडेट मार्जिन पर क्लिक करता हूँ तो ये जो अमाउंट है वो आपकी ऐड हो जाती है यहाँ पर, जो भी हमने अमाउंट यहाँ पर डाली। उसके बाद क्या होता है कि यहाँ सेट डिलीवरी एड्रेसेस पे हम क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर इस ऑर्डर को प्लेस कर सकते हैं जो भी कस्टमर लेना चाहे उसको। अब मैं आपको दिखा देता हूँ बैक करके कि आप किस तरह से अपने फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं। शेयर एंड अर्न का ऑप्शन आपको सभी सभी आइटम्स पे मिलेगा, जितने भी आइटम्स यहाँ पर मौजूद हैं सब पे आपको मिलेगा। तो मैं यहाँ पर शेयर एंड अर्न पर क्लिक करूँगा, अलाउ पर क्लिक करूँगा, यानी कि ये जो हमारी मीडिया की फाइल्स है वो चेक करेगा। अब यहाँ पर इसने क्या किया, इमेजेस है जो और डिस्क्रिप्शन है यहाँ पर शेयर हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो गया व्हाट्सएप पे। अब मैं ऑटोमेटिकली अब ये रीडायरेक्ट हो गया है और यहाँ पर दिखाएगा कि जितने भी हमारे कॉन्टैक्ट्स है वो दिखा देगा। जिस पे हमें क्लिक करना है, जिस पे हमें भेजना है, इसे हम भेज सकते हैं, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा समय लगता है इसमें, क्योंकि ये एक तरह से रिसोर्सेज को चेक करता है, उसके बाद ही हमारे कॉन्टैक्ट्स को दिखाता है। अब यहाँ पर जो दिखा रहे हैं कॉन्टैक्ट्स, तो मैं यहाँ पर यहाँ पर shop101 और ये इनके ग्रुप्स में यहाँ पर शेयर करता हूँ। इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर हम अपना ऐड कैप्शन भी डाल सकते हैं, प्राइसेस वगैरह भी डाल सकते हैं और इस पर हमें क्लिक करना है। जब इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो प्रोडक्ट है ये शेयर हो चुका है। देखिए यहाँ पर इमेज जो है वो शेयर हो चुकी है। अब जो इमेज शेयर हुई है इसकी जो डिटेल्स हैं वो हम अपने आप मैनुअली बता सकते हैं अपने कस्टमर को। जो भी डिटेल्स हैं वो किस तरह से चेक करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। अब ये डिस्क्रिप्शन शेयर करने का ऑप्शन है, अगर आप डिस्क्रिप्शन शेयर करना चाहते हैं तो सेम प्रोसेस है। अब ये डिस्क्रिप्शन भेजेगा, मैं दिखा देता हूँ आपको। थोड़ा सा वेट करिए क्योंकि फर्स्ट टाइम है इसलिए ये थोड़ा लोडिंग करता है। अब देखिए यहाँ पर आ चुका है, इसको हम हम शेयर करेंगे। यहाँ पर हमने शेयर किया और ये देखिए यहाँ पर जितनी भी डिटेल्स हैं यहाँ इस प्रोडक्ट की वो यहाँ पर आ चुकी है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और ये आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। By the man company charcoal face scrub with lemon grass, इसको सारी डिटेल्स आपको दी है। हंड्रेड ग्राम्स का है, डिटेल्स पूरी की पूरी डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। साथ में यहाँ पर ये बाय ऑनलाइन ख़रीदने का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, इसको आप कट भी कर सकते हैं और शेयर, अगर आप टोटल शेयर करना चाहें तो टोटल भी शेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर शेयर कर सकते हैं प्रोडक्ट्स को और बहुत ही आसान है। गो गो टू कार्ट, यानी कि इस प्रोडक्ट को आपने ऐड कर लिया है तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है गो टू कार्ट का।
अब ये प्रोडक्ट्स जो हैं वो आप बहुत आसानी से शेयर कर सकते हैं। और मैं मेन चीज़ आया कि बहुत से लोगों का क्वेश्चंस होते हैं कि सर हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर कैसे शेयर करेंगे। तो जैसे कि हम कोई भी प्रोडक्ट देखते हैं, हम जैसे यहाँ पर शेयर ऑन व्हाट्सएप, तो यहाँ पर व्हाट्सएप का निशान आ रहा है, आपको और किसी चीज़ का निशान नहीं आ रहा कि सर हम और जगह पे कैसे शेयर करेंगे। तो इस प्रोडक्ट पर क्लिक कीजिए और जब आप इस प्रोडक्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऑप्शंस खुल जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर फेसबुक का ऑप्शन आपको दिख रहा है सामने, इस पर आप शेयर कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं, और भी ऑप्शंस है। ये देखिए यहाँ पर थ्री डॉट्स टाइप का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि शेयर का ऑप्शन है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो जितने भी ऑप्शंस आपके पास हैं शेयरिंग के, ये देखिए पूरी की पूरी लिस्ट खुल जाती है, जहाँ पर आप ब्लूटूथ में, जीमेल में, ईमेल में, कहीं भी चाहें आप शेयर कर सकते हैं इन प्रोडक्ट्स को। तो बहुत ही आसान प्रोसेस है इसकी कि आप आसानी से इसे अर्न कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि सर हम अर्न तो कर लेंगे पर हमारी इनकम किस तरह से आएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अर्निंग के लिए ये टॉप पे आपको तीन लाइन दिख रही हैं, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा यूअर ऑर्डर्स का और यूअर अर्निंग्स का। अब यूअर बैंक डिटेल्स पे आपको जाना है और यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर डालना है, आपका जो भी बैंक अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर, यहाँ पर आपको डालना है। और यहाँ पर आपको कंफर्म बैंक अकाउंट यानी कि दोबारा से बैंक अकाउंट डालना है अपना। और यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम यानी कि अपना नाम, जो बैंक की कॉपी होती है आपकी, उसके ऊपर जो नाम होता है वो आपने यहाँ पर डालना है। बैंक आईएफएससी कोड, यह भी आपकी बैंक की जो पासबुक होती है उसके ऊपर मिलता है, उसके ऊपर आप देख सकते हैं आईएफएससी कोड, या बैंक में जाकर पूछ सकते हैं, वो भी आपका आईएफएससी कोड दे देंगे और वहाँ पर आपने यहाँ पर ऐड कर देना है। यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट, पासबुक की या चेकबुक की फ़ोटो यहाँ पर आपको डालनी है और एंटर बैंक अकाउंट नंबर पर क्लिक करना है। अगर आपका बैंक अकाउंट सक्सेसफुली यहाँ पर एंटर हो जाता है, उसके बाद आपको एक रुपये ट्रांसफ़र किया जाता है कंपनी की तरफ से वेरिफिकेशन के लिए। अगर आप दोबारा अकाउंट चेंज नहीं करते हैं आपके फ़ोन नंबर के, अगर आपके अकाउंट में एक रुपये आ जाता है तो कंफर्म हो जाता है कि आपका ही ये बैंक अकाउंट है। तो जो भी आपके पैसे आएंगे वो उसी अकाउंट में आएंगे जो आपने यहाँ पर डाला है। अब यहाँ पर पॉपुलर जो भी मैंने यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं कि popular, help, collection, bonus, shared का ऑप्शन है। तो मैंने आपको शुरू में बताया था कि बोनस जो है बहुत ही अच्छा है इसका, कि इसकी जो प्रोसेस है वो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ब्रॉन्ज यानी कि पंद्रह सौ रुपये की अगर एक वीक के अंदर आप एक हफ्ते के अंदर पंद्रह सौ रुपये की सेल्स करवाते हैं यानी कि प्रोडक्ट सेल करवाते हैं तो चार परसेंट का बेनिफिट है। सिल्वर पे तीन हज़ार रुपये की छः परसेंट, पर्ल पे आपको सिक्स थाउज़ेंड की सेल करवाएंगे तो आठ परसेंट, ऐसे ही बढ़ता चला जाता है रूबी में, गोल्ड में, डायमंड में, प्लेटिनम में। प्लेटिनम में फिफ्टी थाउजेंड की अगर एक हफ्ते में सेल करवाते हैं तो आपको सोलह परसेंट का प्रॉफिट होता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। इस तरह से आप बहुत आसानी से shop101 app के थ्रू पैसा अर्न कर सकते हैं। अब मैं आपको एक और चीज़ बता, बताने वाला हूं कि आप खुद की यहाँ पर आप देख रहे हो कि वेबसाइट का ऑप्शन आ रहा है प्रोडक्ट्स के ऊपर, वेबसाइट और डाउनलोड का ऑप्शन। डाउनलोड में आप इमेजेस को डाउनलोड कर सकते हैं और वेबसाइट में मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ऊपर वाले राइट ऑप्शन में कार्ट के साथ वाला जो तीन लाइंस आ रही हैं इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपको go to seller, seller panel यहाँ पर आपने जाना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो भी एक स्टोर क्रिएट हो जाता है इसके ऊपर, यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ऑप्शन आ रहा है एंटर योर स्टोर नेम, इसका आप नाम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो नाम आ रहा है वो मेरा नंबर से इन्होंने डेप्ट किया है, यानी कि ले लिया है वहाँ से। तो यहाँ पर स्टोर एड्रेस भी डाल सकते हैं, pin code, city, enter ID. अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, डाल भी सकते हैं। और यहाँ पर आप अपने स्टोर की इमेज भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर आपका कोई स्टोर है, अगर नहीं है तो आप अपनी इमेज भी यहाँ पर डाल सकते हैं और स्टोर का नाम जो भी आप डालेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा आपका, यानी कि unique link to your shop 101। ये वाला आप सेकंड ऑप्शन जो मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर आपका शॉप जो ऊपर वाला आ रहा है वही यहाँ पर आएगा। जैसे मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ, अभी मैं नाम अपना डाल देता हूँ और सेव एंड अपडेट पर क्लिक करेंगे आप। जब आप सेव पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आता है you have made changes to your store, यानी कि आप जो चेंजेस कर रहे हैं वो करना चाहते हैं या डिस्कार्ड कर दीजिए। तो हाँ, मैं इस चेंजेस को करना चाहता हूँ तो सेव पर क्लिक करना है। और यहाँ पर पिन कोड जो इनवैलिड दिखा रहा है, यानी कि हमने डाला ही नहीं है, तो आपने जो भी डिटेल्स हैं वो सारी डाल देनी है। पिन कोड डाल देना है, सिटी डाल देनी है, स्टोर एड्रेस डाल देना है और यहाँ पर सेव एंड अपडेट स्टोर पर क्लिक कर देना है। ऐसे ही आपका यहाँ पर एडिट करके यहाँ से आप चूज़ फ्रॉम गैलरी से आप इमेजेस ऐड कर सकते हो अपनी, या फिर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो कोई बात नहीं। और यहाँ पर पेमेंट एंड डिलीवरी का ऑप्शन, जो कि आप how will buyers pay you, यानी कि जो आपने स्टोर बनाया है, जो ये वाला स्टोर आपका बन जाएगा, वो उसके लिए आप कौन-कौन सी चीज़ें आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं। Online payment, cash on delivery, direct bank to your account, यानी कि बैंक ट्रांसफ़र डायरेक्टली करना चाहते हो, शिप it my self, यानी कि आप खुद डिलीवर करना चाहते हो प्रोडक्ट को, तो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो शिपिंग चार्ज आप कितना लगाना चाहते हो, एक तरह से आपका खुद का स्टोर बन जाता है। तो यहाँ पर सारी डिटेल्स दी हुई हैं, जो भी आप सिलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आप स्टोर में अपने जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो किस तरह से ऐड करोगे। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर जो आपका स्टोर का एड्रेस है वो कॉपी लिंक का ऑप्शन आपको सबसे ऊपर आ रहा है। इसके ऊपर आप कॉपी लिंक पर क्लिक करेंगे और आप व्हाट्सएप पर इसको शेयर कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि व्हाट्सएप पर जब आप शेयर करेंगे तो किस तरह का यहाँ पर ऑप्शन आएगा। यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और ये जब मैंने शेयर किया तो जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, जब कोई कस्टमर इसके ऊपर क्लिक करेगा तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको कि किस तरह से दिखाएगा। ये मैंने क्लिक किया इसके ऊपर और जो स्टोर में जो भी प्रोडक्ट्स होंगे वो यहाँ पर दिखाएंगे। अभी तो मैंने कोई प्रोडक्ट यहाँ पर ऐड नहीं किया है तो अनसपोर्टेड यहाँ पर दिखा रहा है। तो यही है कि अभी इसके अंदर कोई प्रोडक्ट्स हमने ऐड नहीं किए हैं। तो यहाँ पर हम प्रोडक्ट्स को ऐड करते हैं। Shop 101 के प्रोडक्ट्स को हम ऐड करेंगे यहाँ पर। Your products यहाँ पर दिखा रहा हुआ ब्लैंक कि यहाँ पर हमने कोई प्रोडक्ट्स नहीं ऐड किए हैं। तो हम यहाँ से ऐड करेंगे ब्राइडल कॉपर। ये अब मैं बता देता हूँ, यहाँ पे हमें बैक करके जाना है और ये जो प्रोडक्ट्स मेन स्क्रीन पर हैं उनको हमें ऊपर ऑप्शन आता है वेबसाइट का, प्लस का साइन है, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। ये जो है आपके स्टोर में ऐड हो चुका है। आपको दिखा रहा है कि फोर प्रोडक्ट्स आपके जो स्टोर में वो ऐड हो चुके हैं। यहाँ पर हमें क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर फाइव प्रोडक्ट्स आपके ऐड हो चुके हैं। यहाँ पर वेबसाइट के ऑप्शन पर हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो आपके स्टोर में ऐड हो जाएंगे। अब हम इन्हीं थ्री लाइंस पर जाएंगे दोबारा और गो टू सेलर पैनल, और हमें जो प्रोडक्ट्स हैं वो हमारे स्टोर में दिखेंगे कि हमने जो जो प्रोडक्ट्स यहाँ पर ऐड किए हैं वो हमें दिखने शुरू हो जाएंगे। तो your products पर आप देख सकते हैं यहाँ जाकर कि हमने जो प्रोडक्ट्स ऐड किए थे वो यहाँ पर दिखाने शुरू हो गए हैं। ये देखिए यहाँ पर द मैन कंपनी चारकोल, जो भी हमने यहाँ पर प्रोडक्ट्स ऐड किए थे वो यहाँ पर पूरी की पूरी लिस्ट आ गई है। जो भी प्रोडक्ट हमने ऐड किए थे, ऐसे ही हम बहुत सारे प्रोडक्ट्स अपने शॉप में ऐड कर सकते हैं, अपने हिसाब से प्राइस सेट कर सकते हैं और जो भी प्राइस हम सेट करेंगे उसके ऊपर जो भी मार्जिन हमने सेट किया है वो हमें मिल जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि मार्जिन जो भी हमने सेट किया है, जैसे यहाँ पर जो अर्न का ऑप्शन है आपको दिख रहा है, ये मैं क्लिक करता हूँ प्रोडक्ट के ऊपर और यहाँ पर जो हमें ये अर्न वाला दिख रहा है, तो जितना अर्न नाइन्टी थ्री रुपीज़ है तो ये जो प्राइस है वो आपको मिलेगा, मतलब कि नाइन्टी थ्री रुपीज़ हैं वो आपने अर्न किए हैं। जब भी आप इस सिक्स ट्वेंटी रुपीज़ का, छः सौ बीस रुपये का आप इस प्रोडक्ट को सेल करेंगे, कस्टमर पर भेजेंगे और अगर वो पसंद करता है तो उसके एड्रेस लेकर उस पर आप इसको ऑर्डर करेंगे तो आपको नाइन्टी थ्री रुपीज़ मिलेंगे। इस तरह से नेक्स्ट पर आप यहाँ पर भी 93 मिलेंगे, यहाँ पर भी 93, क्योंकि ये एक तरह के सेम कैटेगरी के प्रोडक्ट हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 189 में प्रोडक्ट है ये और इस पे आप 29 रुपीज़ ऐड करेंगे तो ये आपको वॉच मिलेगी कस्टमर को। आप कस्टमर के लिए ऑर्डर कर सकते हैं, खुद के लिए भी ऑर्डर कर सकते हैं। सबसे बढ़िया चीज़ क्या है इस ऐप की कि यहाँ पर फ्री शिपिंग और सीओडी है। तो इस तरह से बहुत आसानी से दोस्तों आप shop101 के थ्रू बहुत आसानी से रीसेलिंग कर सकते हैं। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि बहुत ही मेन है। यहाँ पर आपने जाना है और यहाँ पर जब आप थ्री ऊपर वाले जो थ्री डॉट्स हैं, थ्री लाइंस हैं, इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा चैट विद सपोर्ट, यानी कि जो सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा है। कॉल shop101 सपोर्ट को भी आप कॉल कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन आपको आ रहा है रेफर एंड अर्न का ऑप्शन, जहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं रेफर एंड अर्न पे, ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसके थ्रू आप जितना चाहे उतना पैसा कमा सकते हैं। इसमें है रेफरल, और रेफरल जितना करेंगे उतना ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पर आपको गॉट रेफर्ड, यहाँ पर आपको एंटर रेफरल कोड का ऑप्शन आ रहा है। नीचे आप देखिए गॉट रेफर्ड, ये बटन जो आपको दिख रहा है सामने रेफर फ्रेंड एंड अर्न, इसके नीचे ऑप्शन आपको दिख रहा है got referred enter referral code. ये कोड डालना आपको बहुत ज़रूरी है। इस कोड को जब आप डालेंगे तो आपको मिलता है सीधे एक सौ पचास रुपये का डिस्काउंट। तो इसके लिए मैं आपको कोड बताता हूँ, वही आपने कोड यूज़ करना है जिससे आपको बेनिफिट मिलेगा, यानी कि आपको मिलेगा फ़ायदा। आपने आठ डालना है बड़े अक्षरों में वाई, फिर उसके बाद आपने बड़े अक्षरों में एक्स, और फिर आपने ए डालना है, और फिर बड़े अक्षरों में के, और फिर यू. और ये कोड डालने के बाद eight Y X A K U, ये कोड जब आप डालेंगे तो आपको मिलेगा एक सौ पचास रुपये का डिस्काउंट। जो भी प्रोडक्ट, मान लो कि आप कोई भी प्रोडक्ट ऐड करते हैं चार सौ रुपये का, पाँच सौ रुपये का, तो आपको मिलता है एक सौ पचास रुपये का डिस्काउंट, जो कि बहुत अच्छा डिस्काउंट है। तो इस कोड को ज़रूर ऐड करिए और यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कीजिए। जब आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा यहाँ पर free thirty coupon with apply the cart automatically max एक सौ पचास रुपये का डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिलता है। बहुत ही अच्छा है, आप बहुत आसानी से इसको ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर कूपन कोड, यहाँ पर फ्री थर्टी, यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा था पहले वो अब नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैंने अपना रेफरल कोड, यानी कि जो भी रेफरल कोड मैंने आपको बताया वो आपने ऐड करना है। मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर भी दे दूंगा उस कोड को, आपने उस कोड को यूज़ करना है और उससे आप एक सौ पचास रुपये का डिस्काउंट पा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा है। तो इस तरह से आप shop101 के थ्रू रीसेलिंग कर सकते हैं।
आशा करता हूं दोस्तों shop101 के बारे में आपको पूरी नॉलेज मिल गई होगी। अगर दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि जो भी आपकी डिटेल्स हैं, जो भी आपको दिक्कत आगे आएगी या जो भी परेशानी आपको रीसेलिंग करने में आएगी, उसकी जानकारी हम आपके लाते रहेंगे और ऐसे ही आपकी हेल्प करते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।